वहीं रखी जाए तो पूरा देश भर पेट भोजन कर लेगा। ये एक साथ चाहिए। देश भुक मरी का शिकार नहीं, सहीं व्यवस्था के एपसेंस का शिकार है। एक कीस मिलियन टन गिहूं वेस्ट होता है देश में, लेकिन किसी गरीब को नसीब नहीं होता। एक सरवे के नुसार देश की जितनी आबादी है, उससे दुगुना खाना डेली बनता है देश में, लेकिन फिर भी लोग देश में भूख से मर रहे हैं, बच्चे कुपोशन के शिकार हैं। एगरिकल जान मिनिस्ट्री के हिसाब से, पचास हजार करोड का खाना देश में हर साल घटर में बहाया जाता है। उसका कारण है कि उन जमीनों से जंगल काट दिये गए, ताकि खेदी की जा सके और लोगों का पेट भर सके, लेकिन इस भारी कीमत पर हम जो अनाज उप जाते हैं, उसे खाते नहीं, फेक देते हैं। सोचिए कितना नुकसान हो रहे आपके खाने को वेस्ट करने की आदत से। तीन सो मिलियन लीटर तेल हम रोज जलाते हैं, उस खाने को पकाने के लिए जो नालियों में बहा दिया जाता है। अगर इंसान हैं, तो प्लीज, राशन का समान उतना ही खरीदें, जितनी जरूरत हो। आफर्स के चक्कर में ज्यादा कभी न लें, क्योंकि वो कूड़े दान में ही जाएगा। 20 प्रतिशत समान हम भारती जो खाने के लिए खरीदते हैं, वो फेक देते हैं। स्टैस्टिक्स को ध्यान में रखे, दिमाग में रखे। बाजार से सबजिया लेकर आते वक्त ध्यान देगी घर में कितनी इस्तमाल होगी और कितनी वेश्ट होगी। हरी साग भाजियों को पहले बना कर खत्म करें, और नहीं था फेकने में जाएगी। दिन का खाना बच गया है तो उसे रात में फ्रिज से निकाल कर इस्तमाल कर लें दूसरे दिन का प्लैन करेंगे तो खराब हो सकता है रात में बचे तो उसे ब्रेक वस कर लें अगर ऑफिस में काम करते हैं या किसी भी जॉब में हैं जा केंटीन की सुईधाएं उपलब्ध हैं या कोई होटल आपके पहचान का है जा खाना रात में बच जाता है तो मैनेज कीजी उनके साथ मिलकर कांटेट कीजी अपने आसपास के एंजियोस को वो हल्प करेंगे ये खाना जरूरत मंदों तक पहुचाने के लिए शादी पार्टियों में भी चीज की जा सकती है और इन सबसे बड़ी बात आप सभी युवाओं से देश के यूथ से विनती है कि जब कभी बाहर आउटिंग के वक्त या गोमते फिरते कुछ खाने का मन करें तो प्लीज घर में फोन जरूर लगाईए मा को जरूर बोलें कि आज मेरे लिए मत बनाना माँ नहीं तो देश की महनत भी उस खाने के साथ नाली में जाएगी और आपकी मा की ममता भी वहीं बह जाएगी जहां से हूँ वहां की बात करता हूँ भारत करेने वाला हूँ भारत की कहानी कहूंगा एक कहावत है मेरे देश में जहां अन्न का अपमान होता है वहां लक्षमी नहीं आती जिस घर में खाने की बेजज़ती होती है वहां बरकत नहीं होती तो इतना ही कहेंगे उतना ही ले थाली में कि व्यर्थ ना जाये नाली में भोजन खाने के लिए है फेकने के लिए नहीं जहांकि चीज है न वही रखनी चाहिए और ये वीडियो शेर करने के लिए है देखकर भाग जाने के लिए नहीं तो कि आप तो भाग जाएंगे पर आपकी अंतरात्मा कचोटती रहेगी आपको धन्यवाद